अब आगे बढ़ेंगे जहां राइपूर से जवक्ति की बड़ी खबर मिल रही है कॉंग्रेस प्रवक्ता विकास्तिवारी ने नोटिस भेजा है रोहिच शर्मा और अलू अर्जुन को नोटिस भेजा गया है चैतन ने टेक्नो स्कूल का ब्रैंड अम्बिस्दर होने पर न नोटिस जारी किया गया है कि चैतन ने टेक्नो स्कूल पर ठगी का मामला सामने आ रहा है और इसके चलते भी इन दोनों पर नोटिस जारी किया गया है कि घगा सा तब महसूस किया जब हमको यह पता चला कि पिछले सत्र में इस स्कूल को ना सीजी बोर्ड की माननेता थी ना सीजी बोर्ड की मान्यता थी, कुछ दिन पहले जिला सिक्षदिकारी रायपूर के द्वारा इनको नरसरी से आठवी की सीजी बोर्ड की मान्यता दी गई, जबकि यहां पिछले साल कक्षा आठवी के बच्चे नवी गए हो, नवी के बच्चे दसवी चले गए हैं, इतन महान हस्तियों को लीगल नोटीस भेजा है और मेरी उम्मीद है कि जल यह मेरे लीगल नोटीस का जवाब देंगे नहीं तो फिर इनको कानूनी कारवाई का सामना करना पड़ेगा तो देखा आपने यहां पर चैतन टेक्नो स्कूल पर ठंगी का आरूप लागा और इसके चलत और इन्हें आप कॉंग्रेस प्रवक्ता विकास्तिवारी ने नोटीस भेजा है अम बिल्कुल देखे अमूमन हम देखते हैं कि जो स्कूल होते हैं खासतर पर आकरशक विग्यापन होते हैं और कई बार जो है बड़े जो सेलिबिटी चैरे हैं वो उनका विग्यापन करते हैं या उनकी जो होटिंस होते हैं स्कूलों के जो विग्यापन करों पर आपने बच्चों का भी एडमिशन करवाया उसके साथ ही पूरे 6गर में भी लेकिन वहां पर पता चला कि उसको सी बीएसी की महलता नहीं है परेशान है और इस तरह की करते हैं तो उनको जान लेना चाहिए कि कैसे इसकूलों का वो को वो प्रमोट कर रहे हैं क्या Jill तमाम तरह की निरधारित मानेता हैं उसको पूरा करते हैं जिसका दावा करते हैे और विज्यापन देख करके जो है अपने बच्चों का अड्मिशन करवा देते हैं वहाँ पर इंवेस्मेंट कर देते हैं और बाद में यह सिति होती है कि उनके पास गुहार लगाने के लिए कुछ नहीं होता है और इसी को लेकर उनका कहना था कि उन्होंने भी अपने बच्चो उनके तरफ या रोही शर्मा के जो वकील है वो किस तरह का जवाब देते हैं लेकिन बात से पर स्कूल की नहीं है कई नीजी कॉलेजेस बे हम देखते हैं और इस तरह के विज्ञापन के जरिये जो है लोगों को बहुत बहुत शुक्री आपका ममता तमाम जानकारी के नाके बंदी कर दी गई है उद्योग भवन तेली बांधा थानक शित्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है खबर राइपूर से है जहां पर फारिंग से संसनी फैली कोला कारूबारी के ऑफिस में गोली चली जारकन के अमन साहु गैंग ने चलाई है गोली सीसी टीवी म कुछ दिन पहले भी हम लोगों ने एक फारिंग की घटना होने से पहले अपरादियों को पकड़ाता है ये जारकन के अपरादी है और ये मैं आपको बताओं इसमें अमन साहु जो गैंग है लगबग 90 मामले उसके खिलाफ जारकन में फारिंग और अन्य लोगों के कोर्बा में कबार के अवैद कारूबार पर शुकंजा का जग्या तीन कबारियों से साथ टन कबार भी जब्त किया गया है इस कबार की जो कुल वैल्यू है वो लगबग 17 लाख रुपे आती जा रही है इसके अंदर जिन कबारियों के उपर कारेवाई की गई है उसमें सर्वप्रथा मुकेश साहू उर्थ बरबट्टी जो की राता खार के हैं इनके उपर 102 के अंदर तक इन भी कारेवाई की गई है चोरी के उपर भी कारेवाई की जा रही है और सिद्रू करेंगे समवादाता कोर्बा से अब्दूल असलम जुड़ गया है अब्दूल असलम क्या कुछ एक्शन लिया गया अवैत कारूबार पर शिकंजा कसा गया है और बड़ी मात्रा में जो काबार का समाने वो भी ज कमादा का रिचे से नकेल करते होएं कर वाय की जा रही है और यह को नवहां की है मश्यक्रा जूख्री आपका जॉनकास के लिए हैं बिलासपν ते बारिश होई के बारश की वज्य से लोगों को रहत मिली है ऊपर पर को विजास बदला तेज हवाओं के साथ जमा जंब बारिश होई है बारिश की बज़े से मौसम काफी सुहाना हो गया गर्मी से लोगों को बड़ी राहत मिली है और चली अब देखेंगे 20 बड़ी खबरे तेज अंदाज में